हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका MerAyurved चैनल पे। डॉक्टर बिलाल अहमद वानी की बुक की हमने जो लेक्चर सीरीज स्टार्ट की हुई है उसमें हम स्टैट्स के चैप्टर नंबर 11 को आज डिस्कस करेंगे। चैप्टर 10 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो चैप्टर 11 का नाम है नॉन parametric टेस्ट। इससे पहले जो हमने पढ़ा था वो थे parametric टेस्ट, और parametric टेस्ट जहाँ पर लगाते हैं वो उसकी कंडीशन भी आपने जो देखी थी वहाँ पे पढ़ी थी। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हो, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन हो, इस टाइप का जो था वहाँ पे हम parametric टेस्ट लगाते हैं। अब देखिए नॉन parametric टेस्ट हम कहाँ यूज़ करेंगे और क्या-क्या नॉन parametric टेस्ट हमारे होते हैं। तो आपको टेस्ट में ज़्यादातर सिर्फ यही याद रखना है कि हमारे जो टेस्ट हैं वो कैसे सैंपल पर लग रहे हैं, मतलब आप जो टेस्ट यूज़ करेंगे वो किस चीज़ पर अप्लाई कर, कर रहे हैं। आपको अगर कोई भी डाटा किसी टाइप का दिया है तो उसमें कौन सा टेस्ट लगेगा। तो ज़्यादातर क्वेश्चन हमारे मैक्सिमम क्वेश्चंस इसी टाइप से आते हैं कि आप यहाँ पर कौन सा टेस्ट अप्लाई करेंगे, कि सैंपल अगर इतने नंबर का है, मतलब आपका सैंपल साइज़ इतना है, या फिर जो पॉपुलेशन वो होमोजीनियस है, हेट्रोजीनियस है, या फिर स्क्यूड है, या फिर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी है क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले और इसको पढ़ते वक्त। तो हम देखेंगे यहाँ पे कि हमारा जो नॉन parametric टेस्ट है और इसके नॉन parametric टेस्ट में जो टेस्ट इंक्लूड किए जाते हैं उनकी क्या-क्या एप्लीकेशंस हैं, मतलब वो कहाँ-कहाँ या फिर कौन सी कंडीशंस में अप्लाई होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Those tests of significance in which no constant of a population is used, data do not follow any specific distribution and no assumptions are made are called non-parametric test. अब देखिए यहाँ पे हम मेन इंपॉर्टेंट बात जो है वो है no constant of a population is used. इसको आप अलग से मार्क कर लीजिएगा कि पॉपुलेशन का कोई भी कांस्टेंट यूज़ नहीं होता, मतलब वेरिएबल्स जो हैं वो वेरी करेंगे। Data do not follow any specific distribution, आपको स्पेसिफिक डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा कि स्क्यूड डाटा भी हो सकता है। और जो हमने parametric में पढ़ा था उसमें जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन था वो नॉर्मल या बाइनोमियल ऐसे होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर कोई भी स्पेसिफिक डिस्ट्रीब्यूशन जो है डाटा फॉलो नहीं करेगा। और and no assumptions are made, और आप कोई भी एजम्पशन अपने रिजल्ट के बारे में नहीं बना सकते। इसी को हम बोलते हैं नॉन parametric टेस्ट। इसी में देखिए सेकेंड पैरा, पैराग्राफ में, however if the data is skewed then the median is much better measure of centre. अगर देखिए, अगर आपका जैसे अपन ने सेंट्रल का जो टेंडेंसी थी मीन, मीडियन और मोड, अगर डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेकिन इसमें एक चीज़ बता रखी है, अगर डाटा स्क्यूड भी है तब भी आप जो है मीडियन को यूज़ कर सकते हैं। वो एक सेंट्रल टेंडेंसी का बेस्ट जो मेजर होगा वो मीडियन होगा अगर आपका डाटा स्क्यूड है। डाटा स्क्यूड मैंने आपको पहले ही बता दिया है क्या होता है स्क्यूडनेस ऑफ डाटा, और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको पहले के चैप्टर्स में बिल्कुल अच्छे से हमने डिस्कस करा था। तो पहले के चैप्टर्स पढ़ लीजिएगा, उसी के साथ में आगे आगे वाले चैप्टर्स आपके जो है मतलब जो टर्म्स आती हैं वो आपको तभी समझ में आएंगी जब आपने पहले के चैप्टर्स को पढ़ चुके हो तब आप। फिर देखिए therefore just like parametric test Z T and F test make inferences about the population mean, non parametric test make inferences about the population median. अब देखिए parametric टेस्ट के बारे में इधर रखा है कि वो इन्फ्रेंसेस बनाता है पॉपुलेशन मीन की। इन्फ्रेंसेस मतलब रिजल्ट जो आपके लेकर आता है, या फिर कोई भी एग्जाम्पल है वो इन्फ्रेंसेस बनाएगा हमारा पॉपुलेशन मीन का। लेकिन नॉन parametric टेस्ट में हम क्या यूज़ करेंगे, मीडियन।
तो ये बात आपको याद रखने की है, क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। फिर इसके बाद है नॉन parametric टेस्ट में क्या क्या आता है। देखिए chi square test, Wilcoxon test, ये भी दो टाइप का है, विलकॉक्सन रैंक सम टेस्ट और विलकॉक्सन साइंड रैंक टेस्ट। फिर आता है Mann Whitney U test, post hoc test, Kruskal Wallis test, Fisher exact test और मैकनेमास टेस्ट। अब इन सारे टेस्ट के बारे में हम देखेंगे कि क्या क्या कंडीशंस इनको रिक्वायर होती है। सबसे पहले आ जाइए काई स्क्वायर टेस्ट पे। इसका आप जो सिंबल है वो याद रखिएगा, काई जो है उसके ऊपर स्क्वायर। तो काई स्क्वायर टेस्ट, इसी में देखिए second paragraph, chi square test is applied when data are in frequencies such as in number of responses in two or more categories. देखिए दो चीज़ आ गई इसमें, जब आपकी डाटा फ्रीक्वेंसी में हो, मतलब आपका डाटा फ्रीक्वेंसी में गिवन हो और दो और मोर कैटेगरीज हो उसमें, तो दो चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। वन और टू लिख लीजिए बेशक से आप इस पर फ्रीक्वेंसी पे वन और टू और मोर कैटेगरीज पे टू लिख लीजिए। फिर this type of test is used in handling biomedical and multinomial data. ये दो पॉइंट अलग से हैं, हैंडलिंग बायोमेडिकल और मल्टीनोमियल नॉमिनल डाटा आपको याद रखना है, मल्टीनोमियल डाटा में यूज़ होगा हमारा काई स्क्वायर टेस्ट। फिर chi square test is basically a test for qualitative data. It can be used irrespective of the size of sample both for small and large. तो स्मॉल और लार्ज दोनों सैंपल पे हम काई स्क्वायर टेस्ट यूज़ कर सकते हैं। दैट अभी देखिए इसमें बाकी जो एप्लीकेबल टेस्ट किन किन पे एप्लीकेबल होगा। नंबर वन देखिए डाटा मस्ट बी क्वालिटेटिव, तो डाटा जो है हमारा क्वालिटेटिव होना चाहिए। The sample must be drawn independently at random. ये हमने पीछे भी पढ़ा था parametric टेस्ट में कि सैंपल आपका इंडिपेंडेंट होना चाहिए और रैंडमली ड्रॉन होना चाहिए। फिर देखिए expected frequency in each cell must be more than five. आपकी जो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी होगी वो हर सेल में मोर देन फाइव होनी चाहिए, मतलब आपकी जो फ्रीक्वेंसी मोर देन फाइव होनी चाहिए। और नहीं तो अगर मोर देन फाइव नहीं हुई तो आप यूज़ करेंगे येट्स करेक्शन फार्मूला। तो याद रखिएगा अगर आपके काई स्क्वायर टेस्ट में मतलब सेल में अगर फ्रीक्वेंसी आपकी लेस देन फाइव है तो आप यूज़ करेंगे येट्स करेक्शन फार्मूला, क्योंकि आपके ईच सेल में फ्रीक्वेंसी मोर देन फाइव होनी चाहिए। अगर उससे कम है तो आप यूज़ करेंगे येट्स करेक्शन फार्मूला। इसको अच्छे से बॉक्स बना लीजिए इस पर, इसको याद रखना है। फोर्थ है data must be whole number and not in percentages. आपका डाटा होल नंबर में होना चाहिए और उस परसेंटेजेस में नहीं होना चाहिए, इतना याद रखना है आपको। फिर काई स्क्वायर का जनरल प्रोसीजर को आप छोड़ दीजिए, इस पर सिर्फ इतना आ जाइए कि आपका जो फॉर्मूला है summation of observed minus expected का स्क्वायर, मतलब फ्रीक्वेंसी है ये, ऑब्जर्व्ड माइनस एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर अपॉन एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है। फिर इसमें degree of freedom find out करके आप जो है टेबल वैल्यू से काई स्क्वायर टेबल की उससे मैच कर लीजिए। अब इसमें सिक्स पॉइंट देखिए, chi square is greater than table table chi square, मतलब टेबल वैल्यू की काई स्क्वायर, आपने जो काई स्क्वायर वैल्यू निकाली वो अगर ज़्यादा आ रही है टेबल वैल्यू से तो नल हाइपोथेसिस इज रिजेक्टेड। ठीक है, अगर आपका ज़्यादा आ रहा है तो नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड हो जाता है और अगर आपका कम आ रहा है तो नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड हो जाता है। तो इतना याद रखना है आपको।
इसमें काई स्क्वायर में। फिर देखिए uses of chi square test, it is test for association and और टेस्ट फॉर इंडिपेंडेंस। यहाँ पे सिर्फ आप ये देख लीजिए क्योंकि इसके नीचे आप इसी चीज़ को एक्सप्लेन करा गया है, तो सिर्फ आपको याद रखना है ये टेस्ट फॉर एसोसिएशन है एंड टेस्ट फॉर इंडिपेंडेंस है। मतलब डाटा अगर आपका डाटा इंडिपेंडेंट है कि नहीं और डाटा एसोसिएटेड है कि नहीं, वो चेक करने के लिए। It is use as a test for goodness of fit. कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि गुडनेस ऑफ फिट कौन, कौन, कौन से टेस्ट के लिए होता है या फिर कौन से टेस्ट को बोलेंगे, तो वो है हमारा काई स्क्वायर। तो याद रखिए it is use as test for goodness of fit to test whether a particular data is a good fit in a specified distribution like normal distribution. ये होता है हमारा कि मान लीजिए आपका कोई डाटा आपको मिला है तो आपने एक, अ, मतलब, अ, particular data is good fit into a specified distribution like normal distribution. जैसे आपने नॉर्मली, अ, कोई डाटा आपको मिला है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में कोई डाटा मिला है, उसके बाद आप उस डाटा को स्पेसिफाइड, अ, डिस्ट्रीब्यूशन में, मतलब किसी और डिस्ट्रीब्यूशन में भी उस डाटा को रखना चाहते हैं या अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो डाटा वहाँ पे फिट होता है कि नहीं, या फिर वो रिजल्ट आपका फिट वहाँ पर होता है कि नहीं, ये हमारा काई स्क्वायर से हम देखते हैं। मान लीजिए आपने कोई दो पॉपुलेशन ली है, एक जो है आपकी पॉपुलेशन नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है और एक आपकी पॉपुलेशन स्क्यूड है, तो आपका जो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड में जो डाटा आ रहा है वही डाटा अगर आपका स्क्यूड में फिट हो रहा है तो वो आपका चेक करता है काई स्क्वायर। तो काई स्क्वायर टेस्ट हम, अ, चेक करने के लिए लगाते हैं कि जो हमारा डाटा है वो गुड फिट है कि नहीं, हर कंडीशन में आप मतलब अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं उस डाटा को। तो इतना आप सुपरफिशियल इसमें ये समझ लीजिए। फिर फिफ्थ पॉइंट है it can be used even if more than two groups are involve. अगर आपके दो ग्रुप से ज़्यादा ग्रुप भी इन्वॉल्व हैं तो भी आप काई स्क्वायर टेस्ट को यूज़ कर सकते हैं। फिर देखिए application of chi square test important है ये, proportion, association and goodness of fit. तो प्रपोर्शन में देखेंगे to test the significance of difference in two और more proportion and also to compare the values of two binomial sample even if they are small, that is less than thirty, the test can be applied through Yates correction. आप इसमें बाइनोमियल सैंपल देखेंगे, मतलब जहाँ पे दो चीज़ें दी गई हों वो होता है बाइनोमियल सैंपल, या फिर दो सैंपल को बोलेंगे बाइनोमियल सैंपल। फिर आपका सैंपल अगर लेस देन थर्टी है तो भी आप टेस्ट फॉर प्रोपोर्शन आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे टू और मोर प्रोपोर्शन यूज़ होगा, मतलब आप डि-, डिफरेंस देखेंगे प्रोपोर्शंस में, तो वहाँ पर हो जाता है हमारा टेस्ट ऑफ प्रोपोर्शन, और यहाँ पर जो है आपका येट्स करेक्शन अप्लाई होगा टेस्ट फॉर प्रोपोर्शन में। एग्जाम्पल देखिए, to compare two multinomial sample such as hypertensive and non hypertensive in different age group. अब देखिए, अ, मल्टीनोमियल सैंपल यूज़ कर रहे हैं हम इसमें, हाइपरटेंसिव और नॉन हाइपरटेंसिव हमने दो चीज़ ले ली, एक हाइपरटेंसिव का ग्रुप लिया और एक नॉन हाइपरटेंसिव का ग्रुप लिया in different age group. Different age group हमारा क्या हो गया, मल्टीनोमियल हो गया कि बहुत सारी हमारे, अ, मल्टी जो है हमारे पास एजेस हैं, तो दैट इज़ मल्टीनोमियल सैंपल। तो उसको देखने के लिए हम टेस्ट ऑफ प्रोपोर्शन हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। इसके बाद देखिए test of association, uh, it is applied between two events in binomial और multinomial sample. It measures the probability of association between two discrete attributes. Attributes मतलब होता है कि कोई भी फैक्टर।
ठीक है, कोई भी फैक्टर जो आपके आउटकम को आउटकम लेकर आ रहा है दैट इज़ कॉल्ड एट्रीब्यूट, या फिर फैक्टर को ही बोल दीजिए आप एट्रीब्यूट, कि आपका जो भी फैक्टर है या कॉज है दैट इज़ एट्रीब्यूट। तो ये कहाँ अप्लाई होगा हमारा एसोसिएशन, जब आपको प्रोबेबिलिटी देखनी हो दो एट्रीब्यूट मतलब दो फैक्टर्स के बीच में एसोसिएशन देखने के लिए, तो, तो उसको हम बोलेंगे टेस्ट ऑफ एसोसिएशन। आपका इसमें जो इवेंट है वो बाइनोमियल भी हो सकता है और मल्टीनोमियल सैंपल में भी हो सकता है। जैसे एसोसिएशन बिटवीन, एग्जांपल देखिए, एसोसिएशन बिटवीन हेतु एंड रोग एंड रसायन एंड आयु। तो हेतु, रोग, रसायन एंड आयु, ये हो गया हमारा मल्टीनोमियल भी हो सकता है, बाइनोमियल भी हो सकता है, और इन सबका एसोसिएशन देखना कि हेतु का, रोग का, रसायन का और आयु का। तो ये हमारा टेस्ट ऑफ एसोसिएशन है। फिर इसमें देखिए आगे, there are two possibilities, either they influence और अफेक्ट ईच अदर और नॉट। अब देखिए यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी आती है, या तो ये सारे एक दूसरे को इफेक्ट करेंगे या नहीं करेंगे, या तो हेतु रोग को इफेक्ट करेगा, या फिर रो, रोग जो है वो रसायन लेने से ठीक होगा कि नहीं होगा, या फिर जो आयु है वो इन सबसे इफेक्ट होगी कि नहीं होगी। तो ये चीज़ें दो पॉसिबिलिटी या तो होगी या फिर नहीं होगी। Thus this test measure the probability और relative frequency of association due to chance. अब होगा कि नहीं होगा इसी ये जो होगा मतलब देखना, ये टेस्ट ऑफ एसोसिएशन से ही हो मतलब पॉसिबल हो सकता है, या फिर इससे ही आप अपनी प्रोबेबिलिटी निकालेंगे कि जो आपके एट्रीब्यूट्स हैं वो इफेक्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे आपके आउटकम पर। इसके बाद है test of goodness of fit. The test is applied to see if the actual number are similar to the expected or theoretical number. That is, we can find whether the observed frequency distribution fits into a hypothetical, theoretical, assumed distribution of qualitative data. अब देखिए जो आपने एज्यूम करा है या फिर आपकी जो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आपको मिली है टेस्ट लगाने के बाद आपको जो आपका रिजल्ट आया है वो आपका जो है वो किसी भी हाइपोथेटिकल सिचुएशन, कोई भी थ्योरेटिकल सिचुएशन या फिर कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन यानी कोई भी पॉपुलेशन के डिस्ट्रीब्यूशन में भी फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा, ये देखने के लिए भी हम काई स्क्वायर टेस्ट को हम यूज़ करते हैं कि गुडनेस ऑफ फिट मतलब कितना वो फिट हो पा रहा है आपका डाटा हर जगह के लिए, मतलब आपका डाटा कितना, आप मोटा-मोटा ये समझ सकते हैं कि आपका डाटा फ्लेक्सिबल है कि नहीं या फिट होता है कि नहीं हर सिचुएशन में, उसी को हम बोलते हैं goodness of fit. Chi-square test determines whether an observed frequency distribution differ from the theoretical distribution by chance if the samples are drawn from the different population. देखिए मैंने पहले भी कहा था गुडनेस ऑफ फिट में मतलब आपने दो पॉपुलेशन से अलग अगर अलग अलग सैंपल लिए हैं, पॉपुलेशन ए से सैंपल लिया है या फिर पॉपुलेशन बी से सैंपल लिया है, तो उनमें जो आपका डाटा आ रहा है वो एक दूसरे से कितना डिफर कर रहा है। मतलब मान लीजिए आपने दो सिटीज़ में अगर सैंपल लिए हैं तो दो सिटीज़ के सैंपल में क्या डिफरेंस आ रहा है, तो वो हमारा देखेगा काई स्क्वायर। अगर उनमें कोई मतलब मान लीजिए अगर उनमें कोई डिफरेंस नहीं है तो इसका मतलब वो जो डाटा है वो किसी भी एरिया के लिए फिट है, मतलब आप उस डाटा को किसी भी एरिया के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा काई स्क्वायर के लिए जो है हमारा पूरा काई स्क्वायर टेस्ट इस तरीके से है। फिर 379 पेज पे ही लास्ट में देखिए for two into two contingency table. अब जहाँ पर भी कंटीजेंसी टेबल्स दी हुई हैं उनके जो फार्मूलाज हैं वो आपको अच्छे से याद रखने हैं क्योंकि कई बार क्वेश्चन में ये आ जाते हैं।
तो इसमें काई स्क्वायर के जो कंटीजेंसी टेबल है उसका फॉर्मूला देखिए, A D minus B C का whole square into G. G क्या है हमारा, A plus B plus C plus D, मतलब सारे को ऐड कर देना हमारा जी है। फिर उसके जो डिनोमिनेटर में है A plus B, C plus D, B plus D और ए प्लस सी। तो ये फॉर्मूला आप एक बार टेबल देख के याद कर लीजिएगा अच्छे से। इसके बाद आ जाइए पेज नंबर 380 पे। 380 पे आपका जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है काई स्क्वायर का वो कैसे निकलेगा, सी माइनस वन और आर माइनस वन। सी क्या है हमारा नंबर ऑफ कॉलम्स और आर है हमारा नंबर ऑफ रोज़। तो ये आप एक बार इसको भी देख लीजिएगा। इसके बाद आ जाइए आप पेज नंबर 382 पर। 382 पर है restriction in application of chi square test. अब आप काई स्क्वायर टेस्ट कहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे या फिर कहाँ कहाँ पे आपको रिस्ट्रिक्शन देखने, देखने को मिलेगी। If the expected value in any cell is less than 5, Yates correction is necessary to apply chi square test. अब ये हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, अगर आपकी किसी सेल में फ्रीक्वेंसी लेस देन 5 आ रही है तो आप येट्स करेक्शन को यूज़ करेंगे, ये आपको याद रखना है। Chi square test doesn't measure the strength of association. Chi square test आपका ये तो दिखा सकता है कि कितना एसोसिएशन है दो डाटा के बीच में, लेकिन स्ट्रेंथ ऑफ एसोसिएशन कितनी होगी ये आपका काई स्क्वायर टेस्ट नहीं दिखाएगा, तो इसको आपको याद रखना है। Chi square test does not indicate the cause and effect, it only tells probability of occurrence of association by chance. वही है कि काई स्क्वायर जो है स्ट्रेंथ नहीं दिखा रहा है कि क्या जो कॉज है वो कितना इफेक्ट क्रिएट कर रहा है, वो सिर्फ एक प्रोबेबिलिटी बता देगा कि हाँ अगर ये कॉज है तो इससे ये चीज़ हो सकती है, तो इसका मतलब दोनों में एसोसिएशन है। फिर फाइव, फिफ्थ पॉइंट देखिए, in tables larger than two into two Yates correction can't be applied. अब येट्स करेक्शन का भी हमारा जो है, रिस्ट्रिक्शन है कि अगर आपकी टेबल टू इंटू टू से बड़ी है तो येट्स करेक्शन आप अप्लाई नहीं कर सकते। अब आइए 383 पेज नंबर पे विलकॉक्सन सम टेस्ट। इसके बाद है Wilcoxon signed rank sum test. दोनों थोड़े बहुत एक दूसरे से सिमिलर हैं, इसमें देखते हैं। सेकंड जो है वो देखिए, the Wilcoxon rank sum test is an alternative to the two sample T test. याद रखना है ये कि अल्टरनेटिव है टू सैम्पल टी टेस्ट का। The test says that the null hypothesis tested in the sample is symmetrically distributed around a specific center. जो टेस्ट है वो क्या कहता है कि आपका जो नल हाइपोथीसिस है वो सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है आपके सेंटर से। It is often used to test the difference in scores of data before and after experimental manipulation. आपका अगर, अ, डिफरेंस चेक करना है अपने डाटा में बिफोर और आफ्टर आपका एक्सपेरिमेंट के, तो भी आपको विलकॉक्सन सम टेस्ट यूज़ कर सकते हैं। The centre point is set to be zero, तो सेंटर पॉइंट इसमें ज़ीरो होगा या तो, ज़ीरो से मतलब ज़ीरो से नीचे अगर आपने बिफोर में स्टार्ट करा है तो पॉजिटिव में अगर आपका डाटा जाता है तो उसको जो है आपका विलकॉक्सन सम टेस्ट चेक करता है। अब इसमें पूरा जो आपको दे रखा है कि विलकॉक्सन, अ, सम टेस्ट कैसे अप्लाई करेंगे उसी के बारे में दे रखा है। Scores exactly equal to the centre point are excluded. मान लीजिए आपने एक ग्राफ बनाया है, बीच में ज़ीरो है और दोनों तरफ उसके माइनस प्लस वाले जो है स्कोर्स हैं, तो जो बिल्कुल एग्जैक्टली ज़ीरो के पास होंगे उनको आप नेग्लेक्ट कर देंगे। The remained scores are ranked such that smallest deviation has rank of one. अब आप उनकी रैंकिंग शुरू कर देंगे, मतलब वन टू थ्री करके उनको रैंक डाल देंगे। स्मॉलेस्ट को वन रैंक देंगे और हाईएस्ट और जो है रैंकिंग बढ़ाते जाएंगे। फिर उनको क्या करेंगे आप, मीन रैंक कर देंगे, मतलब उनकी जो रैंकिंग है उनका समेशन कर देंगे। समेशन के बाद आप क्या करेंगे कि जैसे आपने जैसे आ, कोई माइनस का साइन के साथ आया होगा, कोई प्लस के साइन के साथ आया होगा, जो आपने रैंकिंग करी होगी, जब आप उनका मीन निकालेंगे तो आप उनका प्लस माइनस हटा देंगे, और जब आप उनको आ, मतलब मीन निकालने के बाद उनका प्लस माइनस दोबारा लगा के फिर आप जो है उनका रैंक का सम निकालेंगे प्लस माइनस को लगा के। देखिए the sum for rank of score with plus minus deviation from the central point is calculated. Central point से आपको प्लस माइनस लगा के फिर उनको दोबारा से कैलकुलेट करना है। The value S is defined as the smaller of these two rank sum. अब देखिए दो बार आपने मीन निकाला, एक बार तो बिना प्लस माइनस के और एक बार प्लस माइनस के, तो इनमें से जो एस होगा वो क्या होगा, जो स्मॉलर होगा, मतलब इन दोनों मीन में से जो स्मॉलर होगा दैट इज कॉल्ड एस। तो फिर एस को क्या करेंगे, the S is then compare to the table of all possible distribution of rank to calculate probability P. अब एस को हम जो है पीछे जो हमारी टेबल दी होती है उससे कंपेयर करेंगे। बस इतना सा ही है कि पहले आप जो है ज़ीरो के आसपास वाली चीज़ों को एक्सक्लूड कर दीजिए, फिर आप रैंकिंग कर दीजिए रैंक वन से लेके और रैंक लास्ट तक, फिर आप जो है रैंक वन से लास्ट तक करेंगे उनका सम निकाल लीजिए, फिर आप जब प्लस माइनस मतलब प्लस माइनस हटा के फिर आप प्लस माइनस उनके आगे लगाएंगे जब, तो फिर प्लस माइनस लगा के भी आप एक मीन निकालेंगे, तो इस तरीके से दो मीन आएंगे आपके। उन मीन में से जो छोटे वाला होगा उसको आप एस से डिनोट करेंगे, और जो एस होगा फिर जो आपकी एस वैल्यू आई है वो वैल्यू आप टेबल से पीछे कैलकु मतलब टेबल से पीछे देखेंगे कि आपकी जो टेबल वैल्यू है और आपकी जो वैल्यू है उसमें क्या डिफरेंस है। अब देखिए इसमें the Wilcoxon sum test is used for identical population distribution. अभी याद रखना है आपको जो विल्कॉक्सन सम टेस्ट है वो कहाँ यूज़ करेंगे, आइडेंटिकल पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन में, मतलब दो पॉपुलेशन आइडेंटिकल है वहाँ पर ही आपका विल्कॉक्सन सम टेस्ट यूज़ होगा। This test is a linear transformation of Mann Whitney U test. अब ये जो टेस्ट है वो मैन विटनी यू टेस्ट से है। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन मतलब एक तो होता है कर्व और एक होता है लीनियर। तो लीनियर मतलब अगर आपका सीधा मैन विटनी टेस्ट आपको लगाना है तो उसी का ट्रांसफॉर्मेशन आपका क्या है, विल्कॉक्सन सम टेस्ट है। तो ये कोई नहीं पूछेगा कि आपके स्टेप्स क्या क्या अप्लाई होंगे, लेकिन ये पूछ सकते हैं कि विल्कॉक्सन सम टेस्ट कहाँ पर अप्लाई होगा। तो याद रखिएगा ये मैंने जो स्टेप्स बताए ये सिर्फ थोड़ा सा इसलिए बताया कि आपको ये लगे ना कि यहाँ पे लिखा क्या हुआ है, तो थोड़ा सा माइंड में रखिएगा कि निकालना कैसे है इसको। फिर है Wilcoxon signed rank sum test. इसमें देखिए this is a non parametric और डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्ट। अब याद रखना है इसको डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्ट भी है ये, क्योंकि इसमें डिस्ट्रीब्यूशन देखना ही नहीं है कि पॉपुलेशन कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है। It is use to test the null hypothesis that the median of the distribution is equal to some value. आपको नल हाइपोथेसिस दिया गया है कि मीडियन जो है आपके डिस्ट्रीब्यूशन का वो एक वैल्यू के बराबर है। It is used to compare one sample or pair two sample, otherwise T test is applied to test the difference between two population mean.
अब क्या करना है इसमें, आपका कंपेयर करता है वन सैंपल को या फिर दो पेयर्ड सैंपल को, वरना टी टेस्ट अप्लाई हो जाता है। But if the population is too small और not normally distributed, Wilcoxon signed rank test is applied. लेकिन अगर आपकी पॉपुलेशन बहुत छोटी है और नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है तो आप क्या करेंगे, Wilcoxon signed rank test apply कर देंगे, नहीं तो आपका क्या अप्लाई हो जाता है, टी टेस्ट अप्लाई हो जाता है। तो वही है, नॉन parametric टेस्ट आप हमेशा जो पॉपुलेशन नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है वहाँ पर ट्राई करते, वहाँ पर यूज़ करते हैं। अगर पॉपुलेशन नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तब तो आपके parametric टेस्ट आपके यूज़ हो जाएंगे, और अगर नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो फिर आप क्या करेंगे, नॉन parametric टेस्ट को यूज़ करेंगे। इसमें देखिए the test is used in place of one sample T test in place of pair T test. तो वही है कि आप दोनों टी टेस्ट मतलब वन सैम्पल टी टेस्ट और पेयर टी टेस्ट की जगह आप Wilcoxon signed rank sum test लगाएंगे, क्योंकि आपका जो आपको पॉपुलेशन है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। इसमें देखिए फिर से इसके जो स्टेप्स दे रखे हैं कि आप Wilcoxon signed rank sum test कैसे करेंगे, उसी तरीके से है जैसे मान लीजिए फॉर पेयर डाटा है, ठीक है, आपने एक नल हाइपोथेसिस बता दिया, उसके बाद आप क्या करेंगे, डिफरेंस निकालेंगे ईच पेयर में, दो सैंपल है एक्स और वाई, तो एक्स और वाई का डिफरेंस निकालेंगे आप। इसके बाद आप क्या करेंगे, जो डिफरेंस निकालेंगे उसमें साइन इग्नोर कर देंगे, मतलब प्लस माइनस के साइन आप इग्नोर करके और उनका आ, वो आ, क्या बोलते हैं, आ, वो निकालेंगे, उनका समेशन निकाल लेंगे। फिर आप क्या करेंगे, प्लस माइनस के रैंक को दोबारा लगाएंगे, मतलब प्लस माइनस के साइन को दोबारा लगाएंगे, फिर दोबारा आप उनकी सम अप कर लेंगे उनकी रैंक को। तो फिर उसके बाद कहते हैं if two population mean are equal it indicates the sum of the rank should also be equal. अगर दो पॉपुलेशन का मीन इक्वल है तो इसका मतलब आपका सम ऑफ रैंक, मतलब जो आपने पहले जो बिना साइन के करा था और एक जो फिर नेगेटिव और पॉजिटिव लगा के जो करा था वो आपका इक्वल आना चाहिए। If the difference of sum of rank is more the population means are equal, we reject the null hypothesis. अगर डिफरेंस आपका ज़्यादा आ रहा है सम ऑफ रैंक का, ठीक है, तो उसके बाद the population mean are equal, मतलब आपके पॉपुलेशन मीन जो है वो इक्वल है और वो आप जो है उसको रिजेक्ट कर देंगे नल हाइपोथेसिस को। तो ये सारी बातें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि आप कैसे टेस्ट को यूज़ करेंगे, सिर्फ आप इतना याद रखिए कि ये जो है हमारा वन सैम्पल टी टेस्ट और पेयर टी टेस्ट के बदले में हम जो है Wilcoxon signed rank sum test हम यूज़ कर रहे हैं। फिर ये बीच में for single set of observation है, इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ नहीं है, इसमें मीडियन वैल्यू है, फिर मीडियन से आप जो है अपनी ऑब्जर्वेशन को माइनस करते जाते हैं और रैंकिंग कर देंगे, फिर रैंकिंग का सम होगा और फिर प्लस, प्लस और माइनस साइन लगा के फिर उनका सम होगा, फिर उन दोनों के सम को हम कंपेयर करेंगे। इसके बाद एजम्पशंस देखिए, data are paired and the difference come from the same same population. Assumption मतलब आप टेस्ट के लिए क्या अज्यूम कर रहे हैं कि डाटा आपका पेयर है और जो डिफरेंस आ रहा है वो सेम पॉपुलेशन, मतलब सैम्पल का सैम्पल जो है वो दोनों एक ही पॉपुलेशन से हैं।
Each pair is chosen randomly और इंडिपेंडेंट, ये तो आपका हर टेस्ट में लिखा है। फिर आता है हमारा Mann Whitney test, fourth number का टेस्ट है Mann Whitney test. Mann Whitney U test is a non parametric test that is use to compare two population means that come from the same population. अब सेम पॉपुलेशन में से दो मीन निकल कर आ रहे हैं, उसको टेस्ट करने के लिए मैन विटनी यू टेस्ट हम जो है यूज़ करते हैं। To test whether two means are equal और नॉट, देखने के लिए कि दोनों सैंपल के मीन जो है वो इक्वल है या फिर अलग है। The Mann Whitney U test is an alternative for independent sample T test in case of non normality. अगर आपका मैन विटनी टेस्ट किसका अल्टरनेटिव है, आपका इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट वाले के जो है अल्टरनेटिव है, क्योंकि यहाँ पर नॉन नॉर्मेलिटी मतलब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, इसलिए मैन विटनी यू टेस्ट लगा रहे हैं। अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता तो हम क्या लगाते, इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट लगाते। It is used for equal sample sizes and also to test the median of two population. याद रखना है median of two population. The test is usually used for ordinal data. Mann Whitney U test हमारा यूज होगा ऑर्डिनल डाटा के लिए। ऑर्डिनल और नॉमिनल डाटा हम पहले पढ़ चुके हैं। इसके बाद आता है 385 पेज पर देखिए एजम्पशंस क्या है हमारे मैन विटनी टेस्ट के। The data are measured at least on an ordinal scale. Data जो है आपके ऑर्डिनल स्केल वाले होने चाहिए। थर्ड पॉइंट जो है इसमें। फिर फोर्थ देखिए, the data need not be normally distributed but the distribution of the sample should have the same shape. आपका जो डाटा है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना भी हो तो भी चलेगा, लेकिन आपका सैंपल जो है वो सेम शेप का होना चाहिए, मतलब सेम सैंपल, सेम जो है आपका सैंपल होना चाहिए, या तो एक एज का हो इस टाइप से। The Mann Whitney U test and Wilcoxon pair, uh, Wilcoxon match pairs are the same test as they both compare between two median to suggest if both the samples are from population or not. अब देखिए हमने जो पहले विलकॉक्सन मैच पेयर टेस्ट पढ़ा था उसी के जैसा है मैन विटनी टेस्ट, क्योंकि दोनों क्या करते हैं कि अगर, अ, ये देखने के लिए कि आपका सैंपल सेम पॉपुलेशन से लिया गया है कि नहीं, ये दोनों टेस्ट ये देखने के लिए की जाते हैं। फिर देखिए इसमें बिफोर एंड आफ्टर ट्रीटमेंट में हम यूज़ करेंगे Wilcoxon match pair test is applied. If the samples are independent Mann Whitney U test should be applied. तो दोनों में मैं जो, अ, दोनों का काम क्या है, दोनों का काम यही है कि आपके सैंपल को देखना कि आपके पॉपुलेशन में से लिया गया है कि नहीं लिया गया, और अगर दोनों के ये देखना है कि दोनों अलग-अलग क्यों हैं, तो अलग इसलिए है कि बिफोर और आफ्टर ट्रीटमेंट हम देखते हैं विलकॉक्सन मैच पेयर टेस्ट में, और सैंपल्स अगर इंडिपेंडेंट हैं तो वो देखेंगे हम मैन विटनी यू टेस्ट में। यूजेस देखिए मैन विटनी के। In psychology it is used to compare attitude और behaviour. In medicine it is used to know the effect of two medicine और whether they are equal और नॉट. तो बस आपको इतना ही देखना है। फिर इसके बाद आता है पोस्ट हॉक टेस्ट और एनालिसिस। पोस्ट हॉक आपको बहुत ज़्यादा जगह लिखा हुआ मिलेगा, तो हम देख लेते हैं पोस्ट हॉक होता क्या है। Post hoc test analyse the result of experimental data. अब आपका एक्सपेरिमेंट पूरा हो चुका है, उसके बाद अगर आप रिजल्ट को एनालाइज करते हैं उसको हम बोलते हैं पोस्ट हॉक।
Post hoc analysis consist of looking और examining at the data after the experiment has concluded. आपका एक्सपेरिमेंट कंक्लूड हो गया मतलब ख़त्म हो गया, उसके बाद आपके रिजल्ट को एनालाइज करना वो है हमारे पोस्ट हॉक एनालिसिस का काम। तो post hoc analysis are usually concern with finding patterns and relations relationship between subgroup of sample population that would otherwise remain undetected and undiscovered. आपका एक्सपेरिमेंट हो चुका है, आपका रिजल्ट आ चुका है, रिजल्ट के बाद जो पोस्ट हॉक है वो एक पैटर्न को देखता है। मान लीजिए आपने कोई पैटर्न, पैटर्न डिस्कवर नहीं कर पाए आप अपने डाटा में, तो उस पैटर्न को देखना या फिर किसी रिलेशनशिप को देखना, ये पोस्ट हॉक का काम है। तो post hoc test are also called as posteriori test. Posteriori मतलब पोस्टीरियर में, मतलब बाद में जाकर जो टेस्ट होते हैं वो होता है post hoc test. Post hoc test are follows as, देखिए इसमें अलग अलग नाम है तो ये नाम याद रखिएगा कि सारे पोस्ट हॉक टेस्ट में आते हैं। कई बार नाम से भी पूछ सकते हैं कि ये किस चीज़ में आ रहा है या फिर ये प्रोसीजर किस में इंक्लूड होता है, तो ये पोस्ट हॉक वाला है। Bonferroni procedure, Fisher least significant test, Rogers method, Duncan new multiple range test, Scheffe's method, Tukey's procedure, Dunnett's correction, Holm Bonferroni procedure. अब इसमें देखिए, the post hoc test give varying degree of protection against making a type one error that is rejecting the null hypothesis when it is true, और type two error that is accepting the null hypothesis when the real difference is present. अब आप टाइप वन एरर और टाइप टू एरर हम पढ़कर आ चुके हैं, तो उसके खिलाफ जो प्रोटेक्शन देता है वो देता है हमारा पोस्ट हॉक टेस्ट। मान लीजिए आपने कोई एरर कर दिया, उसकी वजह से आपका रिजल्ट जो है ख़राब आ गया, लेकिन आपके रिजल्ट के बाद भी जब आप एनालाइज करेंगे अपने रिजल्ट को, तो रिजल्ट का जब एनालिसिस होता है उसी को हम पोस्ट हॉक कहते हैं। तो पोस्ट हॉक जो है आपके डाटा को, आपके रिजल्ट को प्रोटेक्ट करता है टाइप वन और टाइप टू एरर होने से, तो इसको आपको याद रखना है। फिर आता है Dunn test. Dunn test is a statistical test used to do a specific number of comparison between group of data and find out which one of them is significant. आपको बहुत सारे डाटा का ग्रुप दिया गया है, अब इनमें से कौन सा सिग्निफिकेंट है उसको देखने के लिए डन टेस्ट किया जाता है। It is also commonly known as Bonferroni test, तो इसी को हम बॉनफेरोनी टेस्ट भी बोलते हैं। Dunn test is use as post hoc test after analysis of variance. ANOVA के बाद जब आपका post post hoc test use होगा तो उसी को बोलते हैं हम Dunn test, which concludes that there is a significant difference between the group, जो ये बताता है कि दो ग्रुप्स के बीच में एक सिग्निफिकेंट डिफरेंस है। द अनोवा या Kruskal Wallis test can all can only tell that there is an overall significant difference. अब अनोवा क्या करता है कि ये सुपरफिशियल बताया जाता है कि हाँ सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, लेकिन कितना सिग्निफिकेंट डिफरेंस है ये आपको बताएगा Dunn test. The Dunn test compares each pair of group and tells which of these pair wise difference are significant. मतलब अगर मोटा मोटा सिग्निफिकेंट डिफरेंस दिखाना है तो आप अनोवा यूज़ करिए, और अगर आपको अच्छे से सिग्निफिकेंट डिफरेंस दिखाना है कि आपके हर पेयर में क्या क्या डिफरेंस आया तो वो आप दिखाएंगे डन टेस्ट से।
इसके बाद आता है आपका सिक्स नंबर क्रुस्काल वालिस टेस्ट। इसमें देखिए second line, this is a non parametric test and is used when the assumptions of ANOVA ANOVA are not met. It is used an extension of Mann Whitney U test to three or more group. अगर आपका ग्रुप तीन या तीन से ज़्यादा है तो आप लगाएंगे क्रुस्काल वालिस टेस्ट, और अगर आपके एजम्पशंस जो एनोवा में आपके आने थे वो आपको नहीं मिले तो आप लगाएंगे क्रुस्काल वालिस टेस्ट। तो दो कंडीशन हो गई, एक तो आपकी एजम्पशन नहीं मिली एनोवा में तब, और एक आपके दो, तीन या तीन से ज़्यादा ग्रुप हैं तो आप इसको यूज़ करेंगे। अब देखिए the test is use to compare two और two more than two independent sample. अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ें, एक तो दो मोर देन टू और एक है इंडिपेंडेंट सैम्पल। तो इसको याद रखिए मोर देन टू होने चाहिए और इंडिपेंडेंट सैम्पल होने चाहिए, whether they originate from the same distribution. अब आप इसमें क्या कंपैरिजन होगा more than two independent sample का कि वो सेम डिस्ट्रीब्यूशन से निकल कर आए हैं कि नहीं निकल कर आए। तो ये इसमें जैसे आप इसका एग्जाम्पल देखेंगे जब तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। इन्होंने हाइपोथेसिस ले रखा है, नल हाइपोथेसिस है आपका samples are from identical population, मतलब एक ही पॉपुलेशन से आपने सैम्पल को उठाया है। और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है आपका sample are from different population, मतलब आपके जो सैम्पल है वो डिफरेंट पॉपुलेशन से आपने लिए हैं। फिर इसमें क्या करेंगे, arrange the data of both the sample in a single series in ascending order. आप दोनों डाटा को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दीजिए। फिर आप उनको रैंक दे दीजिए, assign rank to them in ascending order, one से लेके आपको रैंक उनकी बढ़ाते जानी है। फिर आपको उनकी रैंक का सम करना है, R one, R two, R three, R four ऐसे करके अलग अलग, मतलब for each for different group. फिर आप कैलकुलेट करेंगे ये वाला फॉर्मूला निकाल के, H is equal to twelve upon N, N plus one, summation of R, मतलब जो आपका पूरा जो सम आया उसका R square minus three N plus one. तो इसके बाद जो आपका निकलेगा, फिर इसके बाद आप डिग्री ऑफ फ्रीडम देखेंगे के माइनस वन पे, तो के माइनस वन पे डिग्री ऑफ फ्रीडम जो आएगी उसके बाद आप उसको जो है टेबल से कैलकुलेट करेंगे कि K minus one degree of freedom पे आपकी वैल्यू जो है कहाँ पर लाई कर रही है। अब देखिए इसमें if the calculated value of Kruskal Wallis test is less than the critical chi square value then the null hypothesis can be rejected. अब आपकी वैल्यू जो है लेस आ रही है काई स्क्वायर वैल्यू से तो आपका नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो जाएगा, मतलब सैम्पल्स जो है आइडेंटिकल पॉपुलेशन से, अ, मतलब नल हाइपोथेसिस क्या था आपका, सैंपल जो है आइडेंटिकल पॉपुलेशन से है, अगर वो रिजेक्ट हो गया तो इसका मतलब सैंपल आपके अलग अलग पॉपुलेशन से हैं। If the calculated value is greater than the critical value, अगर आपकी वैल्यू क्रिटिकल वैल्यू से ज़्यादा आती है तो null hypothesis is rejected, that mean samples came from the different population. Sorry, ऊपर वाला क्या था, null hypothesis can't be rejected. अगर आप uh, दोबारा से पढ़ लेते हैं इसको, अगर आपकी क्रुस्काल वालिस टेस्ट की वैल्यू लेस आती है, मतलब आपकी कैलकुलेटेड वैल्यू कम आती है जो आपकी काई स्क्वायर वैल्यू से, तो null hypothesis can't be rejected, मतलब सैंपल जो है आइडेंटिकल पॉपुलेशन से हैं। अगर आपकी वैल्यू ज़्यादा आती है आपकी काई स्क्वायर वैल्यू से तो इसका मतलब आपके जो सैंपल है वो डिफरेंट पॉपुलेशन से हैं।
अब एजम्पशंस देखिए, the data are measured at least on an ordinal scale. Ordinal scale याद रखना है इसमें। The chi square statistics for the Kruskal Wallis test is only appropriate and become more accurate with longer sample size. अगर आपका सैंपल साइज मोर देन 30 है तो ही आपका क्रुस्कल वालिस टेस्ट जो है ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा। इसके बाद आ जाइए पेज नंबर 388, फिशर्स एग्जैक्ट टेस्ट। इसमें देखिए, test is use to determine if there are non random association between two categorical variable. Association देखने के लिए होता है दो कैटेगोरिकल वेरिएबल में। This is most commonly applied two into two contingency table and is employed in small sample. Small sample में यूज़ करते हैं, two into two contingency table में यूज़ करते हैं। Fisher test is best choice to compute p value as it give exact p value while the chi square test only calculate approximate p value. अब आप इसमें लिखा है एग्जैक्ट लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि आपकी आपको जो है पी वैल्यू एग्जैक्ट वैल्यू देता है, और जबकि काई स्क्वायर टेस्ट जो है वो अप्रॉक्सीमेट पी वैल्यू देता है। Fisher exact test is used when there are two nominal variable. ये याद रखना है आपको कि आपके जो, अ, वेरिएबल है वो नॉमिनल होंगे और दो होंगे, वहाँ पर आपका फिशर एग्जैक्ट टेस्ट यूज़ होगा। फिर इसमें आगे देखिए, ये जो फॉर्मूला है ये आप देख लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको सिर्फ ये याद रखना है कि कहाँ पर आपका फिशर एग्जैक्ट टेस्ट यूज़ होना है। फिर इसके बाद देखिए मैकनिमार्स टेस्ट या फिर chi square for within subject. McNemar's के ही ब्रैकेट में लिखा है chi square for within subject, इसको याद रखना है। इसमें लास्ट लाइन पर आ जाइए, this test is a non parametric test to assess if a statistically significant change is change in proportion has occurred on a dichotomous triad at the at two time point on the same population. आप एक ही पॉपुलेशन को अलग-अलग टाइम पे जब सैंपल ले रहे हैं उससे, और आपका कोई डाइको-, डाइकोटोमस ट्रायड है, मतलब आपके दो वैल्यूज़ आ रहे हैं किसी भी चीज़ के, तो उसको जब, अ, उसका जो, अ, डिफरेंस है, मतलब दो अलग-अलग टाइम पे आप दो सैंपल को एक ही पॉपुलेशन से कलेक्ट कर रहे हैं, उसका जो डिफरेंस आ रहा है उसको टेस्ट करने के लिए हम मैकनिमार्स टेस्ट को यूज़ करते हैं। इसमें देखिए आप, अ, it, uh, is a normal approximation used on nominal data. Nominal data पे यूज़ करेंगे मैकनिमर्स को, याद रखेगा। It is applied to two into two contingency table with dichotomous variable before and after design at two different time of point. ये two into two contingency table पर अप्लाई होता है और आप इसको dichotomous variable before and after design at two different time points पे आप देख सकते हैं। डाइकोटोमस वेरिएबल मतलब जिस जो दो प्रकार के वेरिएबल आते हैं, क्योर या नॉट क्योर भी आपका डाइकोटोमस में आ सकता है, मतलब डिसीज़ क्योर हुआ या नहीं हुआ। तो कोई भी दो चीज़, दो रिजल्ट जब आपके आते हैं किसी भी, अ, किसी भी चीज़ के, तो उसको हम बोलेंगे dichotomous variable. Before and after design भी हम डाइकोटोमस वेरिएबल बोल सकते हैं कि बिफोर आपका क्या था और आफ्टर आपके एक्सपेरिमेंट क्या था, तो वो भी हमारा डाइकोटोमस हो जाता है, मतलब दो चीज़ें निकल कर आपकी सामने आई हैं, और वो भी दो डिफरेंट पॉइंट पे कि आपने बिफोर, मान लीजिए आपने एक सैंपल लिया किसी भी पॉपुलेशन का अगस्त में, ठीक है, तो अगस्त में उसका बिफोर एंड आफ्टर क्या होगा, और फिर आपका दिसंबर में आपने उसी पॉपुलेशन से एक और सैंपल लिया तो उसका जो है वो बिफोर एंड आफ्टर डिज़ाइन क्या होगा, मतलब बिफोर जो ट्रीटमेंट है वो कैसा होगा और आफ्टर जो ट्रीटमेंट है जो उसके वेरिएबल्स में चेंज चेंजेस आएंगे कि नहीं आएंगे। तो ये हमारा डाइकोटोमस वेरिएबल होता है। McNemar test is use for binary dependent variable, ये याद रखना है, बाइनरी डिपेंडेंट वेरिएबल्स जो होते हैं उनके लिए यूज़ होता है। This is a form of chi square test for within subject design. Subject within subject मतलब सब्जेक्ट के अंदर ही आपका जो है आप कैलकुलेशन कर रहे हैं वो होता है हमारा McNemar's test. As with the pair T test the within subject ANOVA, The McNemar test is used whenever the same individual are measured twice or if the participant are paired in same way or responses on two measures are used. तो इसमें यह है कि या तो आप सेम इंडिविजुअल को दो अलग अलग टाइम पे मेजर करिए या फिर आपने पेयरिंग बना रखी है दो इंडिविजुअल्स की, आ, मतलब एक एक मतलब दो ग्रुप ले लिया और वो क्या हो गया आपका पेयरिंग हो गई। एक ग्रुप में आपके तीस मेंबर हैं और दूसरे ग्रुप में भी आपके तीस मेंबर हैं, तो जो आपके जो है पेयरिंग हो गई आपके सब्जेक्ट की। या तो आप ऐसे सैम्पल्स लें या फिर सेम इंडिविजुअल पे भी आप जो है मैकनीमर्स टेस्ट या फिर सेम इंडिविजुअल पे भी आप ये यूज़ अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके बाद आता है आपका मैकनीमर्स का जो फॉर्मूला है बी माइनस सी का whole square upon B plus C का होल स्क्वायर। तो ये आप याद रखिएगा। जैसे इसमें टेबल जो है इनकी थोड़ी कंटिजेंसी टेबल अलग है। देखिए बिफोर प्रेजेंट और एबसेंट और आफ्टर प्रेजेंट और एबसेंट करके इन्होंने लिखा है। तो डाइकोटोमस हो गया, बिफोर में भी प्रेजेंट और एबसेंट है और आफ्टर में भी प्रेजेंट और एबसेंट है। तो इस तरीके के वेरिएबल को यहाँ पे बहुत अच्छा समझ में आएगा आपको। इस तरीके के वेरिएबल को बोलेंगे हम डाइकोटोमस वेरिएबल। मतलब बिफोर अगर आपको कोई डिसीज़ प्रेजेंट है या एबसेंट है और आफ्टर भी अगर आपका प्रेजेंट या एबसेंट है कोई डिसीज़, आप इसको ऐसे करके ले सकते हैं। फिर आप क्लास में देखिए इसमें the calculated value is compared with the chi square table value. If the calculated value for McNemar test value is greater than the table value, null hypothesis is rejected. अगर आपकी कैलकुलेटेड वैल्यू ज़्यादा आ रही है टेबल वैल्यू से तो नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगा, लेकिन अगर आपकी कैलकुलेटेड वैल्यू कम आ रही है टेबल वैल्यू से तो नल हाइपोथेसिस एक्सेप्ट होगा आपका। बस इतना ही था इसमें मैकनीमर्स में। सारे टेस्ट में आपको थोड़े थोड़े फार्मूला देख लेने हैं कि फार्मूलाज क्या हैं उनके। बाकी टेस्ट लगाने के लिए आपको नहीं आएगा कि मैकनीमर टेस्ट आप अप्लाई करके दिखाइए। यहाँ पे सिर्फ टेस्ट की एप्लीकेशंस आती हैं कि आप कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे कंडीशन में इस मतलब कौन से टेस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, तो वो ज़्यादा याद रखने वाली चीज़ें हैं, उसको याद रखिएगा। फिर सबसे लास्ट में देखिए कंटीजेंसी क्या होता है, a future event which may happen but can't be predicted with certainty. मतलब एक फ्यूचर इवेंट जो हो सकता है लेकिन आप उसको बिल्कुल आश्वासन दे के उसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, that is called contingency. तो आज के लिए इतना ही। नॉन parametric टेस्ट वाला चैप्टर जो है हमारा वो ख़त्म होता है। इसको एक बार आप और अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा याद रखने के लिए डिफ़िकल्ट होता है। बहुत सारे ये जो है इसकी कंडीशंस हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस है अलग अलग टेस्ट की अप्लाई करने के लिए। इनको चाहे तो आप अलग से नोट्स भी बना सकते हैं, नहीं तो इसी बुक में से आप याद कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.